हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel motivation by DIKSHA में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं B.Ed 4th Sem के ओल्ड पेपर की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आप लोगों को अपने नोट से ही शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, ये आपका जो पेपर है सी सी थ्री का पेपर है, क्रिएटिंग एंड इंक्लूसिव स्कूल यानी कि समावेशी शिक्षा। इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये हर बार एग्जाम में पूछा गया है। ये क्वेश्चन ये है निर्देशन एवं परामर्श में अंतर। तो ये क्वेश्चन मैं अपने नोट से ही आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं कि निर्देशन एवं परामर्श क्या होता है। पाँच नंबर का अंतर दिया है ये, तो देखते हैं हम निर्देशन। पहले आप तीन कॉलम बना लीजिए, मैंने अंतर का आधार भी बताया है कि किस आधार पर है, फिर निर्देशन और फिर परामर्श। तो इसमें सबसे पहले अंतर के आधार में आप लिखिएगा क्षेत्र। निर्देशन का क्षेत्र व्यापक होता है और परामर्श का क्षेत्र होता है संकुचित। निर्देशन का मतलब होता है किसी व्यक्ति को निर्देश देना और परामर्श का मतलब होता है किसी व्यक्ति से पूछताछ करना, उनकी समस्याओं का हल निकालना। सेकंड इसका पॉइंट है आवश्यकताएं। तो जो आवश्यकताएं होती हैं, तो निर्देशन की आवश्यकताएं सभी व्यक्तियों के लिए होती हैं, लेकिन परामर्श की जो आवश्यकताएं होती हैं वो शैक्षिक, मनोवैज्ञानिक तथा समस्याओं का समाधान करने के लिए होती हैं। इसका जो रूप है, तो निर्देशन जो होता है वो व्यक्तिगत अथवा सामूहिक रूप से दिया जा सकता है, लेकिन जो परामर्श होता है वो केवल सामूहिक रूप से ही हम इसे दे सकते हैं। अगला पॉइंट है प्रक्रिया, प्रोसेस। निर्देशन जो होते हैं वो समय शक्ति की प्रोसेस पर होते हैं, लेकिन जो परामर्श होते हैं वो हमेशा खर्चीली प्रक्रिया पर होते हैं। नेक्स्ट है समस्याएं। निर्देशन एक व्यावसायिक समस्या से संबंधित होता है, लेकिन जो परामर्श है वो संवेगात्मक एवं समायोजन से संबंधित समस्याओं से संबंधित होता है। अनिवार्य, निर्देशन में साक्षात्कार लेना अनिवार्य नहीं होता है, लेकिन परामर्श में साक्षात्कार लेना अनिवार्य होता है। साक्षात्कार मतलब होता है इंटरव्यू, यानी कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच जब हम कोई लिखित एवं मौखिक डिस्कस करते हैं उसे ही हम कहते हैं साक्षात्कार मेथड। नेक्स्ट है दृष्टिकोण। तो दृष्टिकोण में निर्देशन एक दृष्टिकोण व्यापक एवं बहिर्मुखी होता है, लेकिन जो परामर्श होता है वो संकीर्ण एवं अंतर्मुखी होता है। नेक्स्ट पॉइंट है गोपनीयता। निर्देशन में कम गोपनीय होते हैं, लेकिन जो परामर्श होते हैं वो गुप्त ही रखा जाता है। इसकी प्रकृति, तो निर्देशन में निवारणात्मक प्रकृति का होता है और परामर्श हमेशा उपचारात्मक प्रकृति का होता है।
नेक्स्ट है विषय वस्तु। तो निर्देशन की जो विषय वस्तु को पहले से ही जानता है, लेकिन परामर्श की विषय वस्तु को पहले से ही नहीं जाना जाता। फिर नेक्स्ट है महत्वपूर्ण। निर्देशन पत्र, पत्रिका, पुस्तक एवं पत्राचार के द्वारा ही प्रदान किया जाता है, लेकिन जो परामर्श है वो आपसी विचार, विमर्श तथा तर्क शक्ति के द्वारा ही दिया जाता है। प्रशिक्षण। निर्देशन में यह आवश्यक नहीं होता कि निर्देशन प्राप्त करने वाला व्यक्ति पूर्ण प्रशिक्षित हो, लेकिन परामर्श में जो देता है वो पूर्व रूप से प्रशिक्षित होना आवश्यक होता है। तो फ्रेंड्स, ये तो हो गए निर्देशन एवं परामर्श में अंतर, जो आपके एग्जाम में पाँच नंबर का पूछा गया।
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही है। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक आप हमारे चैनल Motivation By DIKSHA पर लाइक करिए, comment करिए एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Friends, thanks for watching, like and subscribe this video. Thank you friends.